जहिन सर जहिन पापा देद कर गए हैं सर उनकी चीता को आग देने के लिए घर में कोई नहीं है मुझे घर जादा होगा तुम्हें पता है ना बोडर पर जंग छिल चुकी है बोडर पर दुस्मनों के चीते को भी आग लगाना है अब तुम्हें डिसाइड करना है दुस्मन के चीते को जलाओगे या अपने बाप के चीते को जलाओगे दुस्मन के चीते को जलाओगे सर जहिन सर जहिन पापा बगल के आंटी बड़ी सुन्दर है बेटा ऐसा नहीं बोलते आंटी मा समान होती है हमेशा अपने इस सेटिंग के बड़ी रहती है ए पीजा बोल पीजा या तेरा जीजा अपे गड़ी बोल गड़ी गड़ी तेरा फटी चड़ी अंदा बोल अंदा तेरा बदन गणदा चलिए दरुगा जी बुला रहा है इस चोट कैसे लगा है कि देवारा के देनी ना जूमा तो मर ले बपाए तू ने खुन उमर ले है ना ये दरुगा जी वाकि हमाँ नाती के वो ठेक काट ले ले बनी ए तू बिहारी है हाँ सकल सही लग रहा तू पीजा बर्गर खाने वाला और हमें लीटी चोखा ही प्यारी है हाँ हाँ हम बिहारी है तुम्हारे डाइडी बीजनसमेन है और हमारे बाबुजी बैपारी है हाँ हम बिहारी है तुम पटर पटर इंगलिस बोलते हो और हमें भजपूरी ही प्यारी है हाँ हम बिहारी है तुम सबजी को भेजी टेवल बोलते हो और हम बोलते तरकारी हैं हाँ हम बिहारी हैं तुम दरवाजा को डोर बोलते हो और हम बोलते केवाणी हैं हाँ हम बिहारी हैं अरे तुम सूट बुट पहनते हो और हमें गमछा ही प्यारी है हाँ हाँ हम बिहारी हैं बिहारी हैं गुछ ने उबच्ट शान्ट हो जा मेरे बच्ट शान्ट हो जा मुल्षिं है ने घरे माई केक किलो फिए ले गए लगर कहा थी कौन कौन बेबी साज आँ आने मम ताज के लिए ताज महल बना आप मेरे लिए क्या बनुआओगे हलो मैं कल जा रही हूं घर पटना पक्का गर के आगे कोई ना कोई घटना बेबी अपको पता है मेरे महले के लड़के देखके मुझे क्या भूलते हैं हां बेबापा है तू